वीरेंद्र सेहवाग ने केल राहूल को लगातार मोके देने पर टीम मेनेजमेंट पर उठाये थे सवाल पारोत रूइंगलेंड के बीच जारे टीट्वेंटी सीरीज में मेजबान टीम फिलहाल एक दो से पीछे है 18 मार्च को एहमदा मार्च के नरेंद्र मोधी स्टेडियम में टीम इंडिया दो-दो से बराबरी करने की पूरी कोसित कर रही थे टीम इंडिया ने अपने इस सीरीज में वेशा प्रदसन नहीं किया जेसा की उमीद की चार रही थे हाला कि भारत को एक जीत हासिल होई थे लेकिन विर्यात की सेना की कमजोरी साफ नजराई थे भारत टीम मेनेजमेंट के कुछ फेसले पूर्व क्रिकेटर्स को पसंद नहीं आ रहा थे बेटिंग ओडर में बडलाव को लेकर भी सवाल उठाय जा रहे थे फिरंद्र सेवाग ने ग्रीक बच के साथ चेट सो में कहा क्या किसी खिलाडी में दम है कि वो टीम मेनेजमेंट से सवाल कुछ सकता है क्या कोई हमारे टीम से एसा खिलाडी है जो टीम इंडिया मेनेजमेंट से सवाल कुछ सकता है सवाल पुछा जाए कि केल रहोल की तीन पार्या खराब हुई और जिखर दवन की एक पारी खराब हुई लेकिन उन्हें मोका नहीं मिला क्या सिखर पुछी सकते है कि मुझे आगे मोका मिलेगा प्रिया नहीं क्या उनके अंदर दम है एक पुछने का अजे जाड़ जाने भी टीम इंडिया के फेशलो पर शवाल उठाती हुए कदहा था कि हार्दीक पंडिया जब खेलने आए तो आर्चर वुड उन्हें मिलते है जबकि उन्हें ऐसे वक्त पर बले बाजी के लिए भेजा जाना चाहिए जब कमजोर गेंज बाज बोल फेक रहे हो आर्दीक पंडिया शेम कुरें फ्री शोर्डन के खिलाग जब अदरस्त अंदाज में खेल सकते हुए उनके मुदाबिक पंडिया को उपर की पोजीशन मिलने चाहिए फिल हाल अभी के लिए बस इतना है दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजे और इस चैनल को सब्स्टेप करना ना भूले